वेल्कम टू न्यू लेसेन आज के लेसेन में हम एक्टिव कैम्पेंट पे अपना अकाउंट बनाएंगे प्लस हम समझेंगे लिस्ट के बारे में कि लिस्ट क्या होती है नहीं होती है तो पे क्लोज अटेंशन यहां से आप देखेगा ठीक है जी तो सबसे पहले चलते हैं हम एक्टिव कैम्पेंट यहां मैं एक्टिव कैम्पेंट पे हूं ठीक है और एक बार मैं आपको इसकी प्राइजिंग दिखा देता हूं तो मैं यहां प्राइजिंग पे हूं अगर आपके पास 500 कॉंटेक्ट्स है तो आप 9 डॉलर पर मंथ से एक्टिव कैम्पेंग स्टार्ट कर सकते हैं नौ डॉलर कितना वह 700 रुपए करीब हो गया कुछ है जो कि बहुत ही छोटी सी रखम है अगर आप बिजनस कर रहे हो बहुत ही ज्यादा छोटी रखम है ठीक है तो सबसे पहले हम अपना free trial account बनाएंगे ठीक है और बाद में हम इसको अपना नाम अगरा दे देते हैं फोन न्मर मांग रहाई देको फोन an not में डेने न लड़ो आप अ सली फोन नंबर मैं देना देनी बार में डमी नंबर डाल दे रहा हूं वह लाट इंडश्य रविजिस्नेश्चこの बिजनेस है तो मैं एक कंसल्टिंग एगेंसी डाल दे रहा हूं अगर आपके पास अल्रेडी एक लिस्ट है कॉंटेक्स की पांदस जार लोग अल्रेडी हैं तो आप वो ले सकते हो नहीं तो लेस देन 500 से आप स्टार्ट कर सकते हो और यहां पर कर दो next step और यह दिन कह रहा है what goals would you like to achieve कि क्या आप achieve करना चाहोगे active campaign से तो आप वह यहां पर side कर सकते हो जैसे create a more personalized and customer journey आप वह करना चाहते हो या emails भेजना चाहते हो या क्या करना चाहते हो तो हम second option लेते हैं build and send more targeted segmented emails और इसको कर देते हैं simple next step ठीक है और यह पूछ रहे कि क्या और अलग खूल यूज़ कर रहे हो तो आप उसका नाम लिख सकते हो ओके तो simple मैं यहां पर डाल देता हूं google analytics ठीक है उसके भी नहीं आगी नहीं जाने दिया इसमें और simple मैं कर देता हूं next step और अब यह मैं यहां पर password डाल देता हूं ठीक है जी password डाल दिये और take me to my account अब ध्यान से देखो आप यहां पर एक चीज है list राइट एक बार मैं walkthrough भी करा देता हूं आपको आप सबसे पहले आप आओगे तो देखो यहां पर यह चीज़े आ रही है आपको यह आपके पास home screen आ रही है क्योंकि हमने एक जम जस्ट नए account बनाया है तो यह कह रहा है कि यह चीज़े कर लो भई यह तो मैं उसको close कर देता हूं ठीक है अब सबसे पहले देखो यहां पर एक चीज़े context अब context में क्या दिखेंगे जो भी आपके context हैं वो सारे context आपको यहां पर नजर आ जाएंगे अभी एक context दिख रहा है वो मेरा खुद है जो मैंने अभी add किया था तो वो context आ रहा है बाकि आप यहां पर add कर सकते हो यहां से मैं इसको close कर देता हूं और वापस मैं यहीं चला जाता हूं ठीक है देन आ सारे आपका campaigns अभी आप आगे समझोगे कि campaigns वगरा क्या होती है then automation तो जो भी आप sequences बनाओगे वो सारे sequences कहा नजर आते हैं वो सारे sequences आपको नजर आते हैं automation में deals अगर आपने इसका CRM लिया हुआ है तो आप sales देख सकते हो कि किस stage पर आपकी sales है अगेन हमने वो लिया नहीं कि form कैसे embed करना है कैसे बनाना है रिपोर्ट जो भी आपकी रिपोर्ट है कितने आपने mail भेजी और कितने लोगों ने mail खोली कितने लोगों ने क्लिक है वो तारी चीज़े आप reports में देख सकते हो तो सब आज के lesson में समझते लिस्ट क्या होता है अब इसको ध्रान से समझना देखो suppose करो कि आपकी एक stationary की shop है ठीक है stationary की कहलो या magazines वगर की कहलो bookstore कहलो basically ठीक है एक bookstore है आपके पास और आपके पास बड़ी सारी magazines हैं लोग अलग-अलग किसम की magazines आप कहां से खरीद के लेके जाते हैं और example से कुछ लोग हैं जो golf की magazine खरीद के लेके जाते हैं ठीक है कुछ लोग हैं जो cricket की magazine खरीद के लेके जाते हैं कुछ लोग हैं जो business से related magazine खरीद के लेके जाते हैं ठीक है कुछ लोग हैं जो कोई और चीज से related magazine खरीद के लेके आते हैं अब यह सारे लोग हैं आपके पास ठीक है अब suppose करो कि आपने एक नई magazine launch की आपने launch नहीं की launch जिस company ने भी की आपने उनके साथ tie up किया और वो magazine है से cooking के बारे में ठीक है अब आपने क्या क्या स्टार्ट आपने गॉल्फ वालों को फोन करके बोला कि भाईया देखो एक cooking की magazine आई है अब आपने cricket वालों को फोन कि भाईया देखो एक नई cooking की magazine आई है तिम आपने business वालों को फोन के कि भाईया देखो एक business एक cooking की magazine आई है हाणा अब आपने business वाले को phone क्या बहिया cooking के magazine है को कहे है कि भाई cooking से मेरा क्या ले ना देना है हाण na cooking में तो मेरा interest ही नहीं है कुछ business related है तो बता आपके पास то cooking है दूसरी चीज cricket वाले को cricket आ रे बहिया क्या cooking शुकिंग बेच रो बहिया कुछ cricket में आई है तो बता हैना cooking में इन तीनों का interest नहीं है cooking कि अगर आपके पास नहीं magazine आई है तो किसे offer करना चीए आपको वह magazine आपको ऐसे लोगों को offer करना चीए जिनका already interest किस चीज में है cooking में right अब मान लो कि आपने अपने book store में क्या काम किया होता अगर आपने अपने book store में अलग-अलग से आपने records प्रिपेर रखे होते अलग-अलग आपने records maintain करके रखे होते कि भाईया golf में किसका interest है भाईया cricket में कौन-कौन से लोग है जो cricket की magazine खरीद के ले जाते हैं कौन से लोग है जो cooking से related magazine खरीद के लेके जाते हैं तो आपको ये problem नहीं होती आप सीधे क्या करते है आप देखते कि भाईया cooking में किसका interest है आप वो list निकालते और आप उनको phone करते है अब अगर कोई cricket की magazine नहीं launch हुए तो आप क्या करते है simple आप cricket वालों को देखते और आप उनको phone करते है तो similarly email marketing में भी सेम चीज़ काम करती है अब suppose करो कि आप online education आपका platform है ठीक है online education का आपका platform है और आपके पास कुछ लोग हैं जो की MBBS की तयारी कर रहे हैं उन्होंने आप क्या tie up किया हुआ है similarly कुछ लोग हैं जो ssc की तयारी कर रहे हैं उसमें भी specifically say बस वह आप से maths पड़ रहे हैं कुछ हैं जो again ssc की तयारी कर रहे हैं और to be specific वह आपसे कुछ और पड़ रहे हैं reasoning पड़ रहे हैं तो अब आप को mail भेजना है तो अब आप ये काम नहीं कर सकते कि तीनों को सेम mail भेज रहे हो वो काम आप नहीं कर सकते क्योंकि MBBS वालों को SSC में इंटरस्ट नहीं होगा और जो SSC Maths का आप से पढ़ रहे हैं उनको SSC Reasoning में आप से पढ़ने का कोई ज्यादा वो नहीं है और उसी separate record को हम email marketing में क्या कहते हैं लिस्ट तो अब आप क्या लिस्ट बनाऊगे बहुत Simple लिस्ट बनाऊगे जिसने भी आपसे MBBS के लिए कोर्स खरीदा है उसको आप एक MBBS की लिस्ट में डाल दोगे जिसने भी आपसे SSC का कोर्स खरीदा है उसको आप SSC के लिस्ट में डाल दोगे जिसने आपसे किसी Teaching से Related कोर्स का कोर्स खरीदा है आप उसको Teaching वाले ग्रेड में डाल दोगे हाना तो हर अलग-अलग कोर्स को आप अलग-अलग लिस्ट में डाल दोगे बहुत ही ज़्यादा सिंपल ठीक है जी तो बेसिकल लिस्ट होता क्या है लोगों को उनके अलग-अलग इंटरस्ट के हिसाब से ग्रूप करना मतलब सेम इंटरस्ट वाले लोगों की एक अलग-अलग लिस्ट होनी चाहिए ठीक है तो यहाँ पर आपको अब लिस्ट बना रहा है जब ही आप इमेल मार्केटिंग करोगी तो पहला काम आपको क्या करना है लिस्ट प्रिपेर तो सेम है से कस्टमर है तो कस्टमर ले लो या प्रोस्पेक्ट है तो प्रोस्पेक्ट ले लो या सिंपल कर सकते हो क्रियेट यूरोन लेस्ट ठीक है यहाँ पर सिंपल कर सकते हो क्रियेट यूरोन लेस्ट ठीक है हमारे यह प्रोस्पेक्ट है नाम पूछ रहा है ठीक है सिंपल कर देता हूं मैं गया एड लिस्ट और यहां पे पूछ रहा है लिस्ट का नाम तो मैं यहां पर सीधे लिख देता हूं MBBS Students ठीक है अब लिस्ट URL आपको अपनी वेबसाइट का URL डालना है ठीक है तो मैं सिंपल से मेरी साइट abc.com यह डाल देता हूं और लिस्ट का आपको डिस्क्रिप्शन डालना है यह जो बंदे इस लिस्ट में इंक्लूट की आपने इन लोगों को इस लिस्ट में क्यों डाला है तो मैं सिंपल डाल देता हूं यूँ आर रिसीविंग डिस इमेल बिकॉज यू पर्चेश्ट आर मभीबियास को फिम पर एडब आपके बनासे हैं सब लिस्ट किये आपने एम ब्प स्टूडेंट्स की यह जी यह तो वर आं ढलते हैं एज से सी मैफ्स एसे लोग नहीं स से है्सट की कोचिंग डिये और यहां पे भी मैं abc.com slash ssc यह डाल देता हूं यहां पे क्या लिखोगे you are receiving this email because you purchased our ssc maths maths course simple इसको add कर दो और भी कोई है तो सेम उससे add a list और ऐसे आप बना सकते हैं बहुत ही बहुत ही जादा सिम्पल तो कभी भी आप email marketing करोगे तो step one क्या करना है हमें list बनाना है ठीक है जी बहुत ही बहुत ही जादा आसान ठीक है अब आगे कल के lesson में हम समझेंगे कि और आगे क्या क्या चीज़े होती है और इस list का आपको यूज क्या करना है ठीक है thank you so much for watching this lesson